नमस्कार, आदाब। NewsClick के Daily Round-up में आपका स्वागत है। आइए नजर डालते हैं आज की सुर्खियों पर। जम्मू Kashmir सरकार ने पूरे Kashmir में बंद के बीच गिलानी का आनन फानन में किया अंतिम संस्कार। बच्चों की फीस देने के भी पैसे नहीं हैं, कहना है अफ़ग़ान शरणार्थियों का। स्कूल तोड़कर बीच से निकाल दी फोर लेन सड़क, ग्रामीणों ने शुरू किया सड़क पर स्कूल अभियान। कोरोना अपडेट, देश में फिर एक्टिव मामलों की संख्या बढ़कर चार लाख हुई। और आखिर में अभिनेता Siddharth Shukla का 40 की उम्र में निधन, शुक्रवार को हुआ अंतिम संस्कार। बयानवे साल के हुर्रियत नेता सय्यद अली शाह गिलानी की बुधवार को हुई मौत के बाद जम्मू Kashmir में गुरुवार की सुबह से पूरा कर्फ्यू लगा दिया गया है, जिसकी वजह से लोग उनके अंतिम संस्कार में शामिल नहीं हो सके और सरकार ने उनका अंतिम अंतिम संस्कार आनन फानन में किया। पुलिस ने लोगों को घाटी में आने आने जाने से रोका और बताया जा रहा है कि गिलानी के परिवार के कई लोगों को उनके अंतिम संस्कार में शामिल होने की इजाज़त नहीं दी गई। परिवार ने पुलिस पर यह आरोप भी लगाए हैं कि पुलिस ने गिलानी को गिलानी की परिवार के मर्जी के खिलाफ देर रात को उन्हें दफनाया। हालांकि पुलिस ने इस आरोप को खारिज करते हुए कहा है कि ये बातें बेबुनियाद हैं। तीन बार सांसद रह चुके गिलानी की ख्वाहिश थी कि उन्हें ईदगाह में मज़ार शुहादा में दफनाया जाए। पुलिस ने उन्हें जामा मस्जिद के पास कब्रिस्तान में दफनाया है, जो उनके घर के करीब है। गिलानी के अंतिम संस्कार में कई लोग शामिल होना चाहते थे। उन लोगों का कहना है कि वह सरकार के इस फैसले से निराश और नाखुश हैं। Afghanistan पर तालिबान के कब्जे के बाद अब भारत में रह रहे अफ़ग़ान नागरिकों का कहना है कि उनके पास घर जाने का रास्ता नहीं बचा है और उनकी ज़िंदगी भारत में रहते हुए भी आसान नहीं है, क्योंकि उनमें से कईयों के पास अभी तक रेफ्यूजी कार्ड्स भी नहीं हैं। अफ़ग़ान नागरिक कई दिनों से UNHCR के सामने प्रदर्शन कर रहे हैं। देखिए NewsClick की ये ग्राउंड रिपोर्ट।
Our right. We want our right. We want resettlement. We want resettlement. No more silence.
नई दिल्ली UNHCR ऑफिस के सामने उठ रही ये आवाज़ें भारत में रह रहे अफगानिस्तानी शरणार्थियों की हैं। UNHCR यानी कि संयुक्त राष्ट्र शरणार्थी एजेंसी एक वैश्विक संगठन है जो कि युद्ध और आपदा के चलते अपने घरों को छोड़ने पर मजबूर हुए विस्थापित लोगों के अधिकारों के लिए काम करती है। हालांकि 10 दिनों से अपनी मांगों को लेकर भारत की राजधानी में जमा हुए लोगों का कहना है कि UNHCR अभी तक उनको बुनियादी सुविधाएं पहुंचाने में नाकाम रहा है।
सब लोग बेसरपरस्त है, सब लोग मजबूर है, सब लोग मुश्किलात में, रोजगार नहीं है, काम नहीं है। अगर उन लोगों के पास आईडी कार्ड नहीं, किसी जगह में उसको बच्चों को नौकरी कुछ भी नहीं देते हैं, तो बंदे कहाँ जाए? घर मकान मालिक घर नहीं देते हैं, कहते हैं हम आपको मकान किराए पे नहीं देंगे क्योंकि आप सेटलमेंट नहीं है। तो ये बेचारे कहाँ जाए, रोड पे बैठे।
या किसी पार्क में बैठे।
कि अभी आप लोगों का पता है कि हमारे मुल्क की हालत कितनी ख़राब है, तो हम लोग कहाँ जाएंगे? यहाँ से भी हम लोगों को लिए प्रॉब्लम है, अभी काम नहीं है, बच्चे जॉब नहीं कर सकते, स्कूल फीस पूरा नहीं कर सकते हम लोग। अभी मैं रास्ते में थी, स्कूल वालों ने फिर फोन किया मुझे मेरे बच्चे के फीस के लिए, पर मैंने उसका उठाया भी नहीं। तो अगर इन्होंने हमारे रिस्पॉन्सिबिलिटी ले लिया है ना, तो हम लोगों के लिए कुछ करे ना, तो हम कब तक ऐसे रहे?
हमारा मेन डिमांड इंडिया के गवर्नमेंट से नहीं है, हमारा मेन डिमांड UNHCR से है कि हमने हमारे जो मेन बेसिक तीन डिमांड्स है, फर्स्ट सपोर्ट लेटर, सेकंड जो क्लोज केसेस है और जिनको स्टैंप लगाया जा रहा है बहुत टाइम से, पाँच साल का स्टैंप लगाते हैं फिर उसके बाद रिजेक्ट करते हैं। हमें इस चीज़ का आंसर चाहिए कि ये लोग जब, जब इनको रिजेक्ट करना ही होता है तो पाँच साल का स्टैंप लगा के बंदे का एक वीज़ा एक्सपायर करके करवा के क्यों वेट करवाते हैं।
अपना देश छोड़कर दूसरे देश में रहने के लिए मजबूर इन शरणार्थियों के लिए UNHCR का ये बर्ताव खासी परेशानियां खड़ा करने वाला है।
उस टाइम मुझे पता नहीं था कि इंडिया का UNHCR का सिस्टम इतना बुरा है, और अगर ये चीज़ मुझे पता होता शायद मैं पहले से कोई दूसरा जगह चूज़ कर देता, मगर मैं सोचा कि शायद UNHCR ऑफिस है, शायद ये लोगों को हेल्प करता है। जो UNHCR का कानून रूल जो है पूरा दुनिया में एक ही है, मगर इंडिया में बिल्कुल उल्टा है, ऑपोजिट। प्रॉब्लम ये है कि ये लोग कभी सुनता ही नहीं है, सुनता ही नहीं और बिल्कुल एक तरह से बोलो कि बदमाशी कर रहे हैं लोगों के साथ, बात नहीं सुनते, न खुद कानूनी जवाब दे, देते हैं आपको।
दस दिन से चल रहे इस विरोध प्रदर्शन के बावजूद भी UNHCR ने प्रदर्शनकारियों से अभी तक कोई बात नहीं की है, जिससे कि लोग काफी नाराज हैं।
कल पूरे दिन बारिश में भीग गए, तीन चार हमारे इधर बेहोश हो गए, हॉस्पिटल पहुंच गए, लेकिन हम लोग छोड़ा नहीं है। क्यों छोड़ेंगे? अभी सबका सब्र का इम्तिहान खत्म हो गया है, अब बस जो भी हो जाएगा यहाँ पे हम लोग यहाँ से नहीं हटेंगे।
यहाँ पर बहुत सारे लोग हो, दिन में तो ज़्यादा होते हैं, तकरीबन तीन चार हज़ार लोग होते हैं, लेकिन रात के टाइम भी तकरीबन चार पाँच सौ लोग यहाँ पर रहते हैं। खाने पीने का इंतज़ाम हमारा कुछ अफ़गानी लोग हैं जो आपस में पैसे बांटते हैं एक दूसरे के साथ इकट्ठा करके। करबला मस्जिद है, वहाँ पर चावल या कुछ सब्जी वब्जी लेके जाते हैं, वहाँ पर ख़ुद बना के लेके आते हैं, यहाँ पर लोगों को हेल्प करते हैं आप, आपस में। लेकिन बाहर किसी के, किसी का हेल्प नहीं है हमारे साथ।
हमें या कहीं भेज दे या इस, हमें इधर घर का किराया खर्चा ये सब दे दे हमें, वो बच्चे का उसको फीस कितना होता है आपको मालूम है ना, लेकिन इधर सपोर्ट नहीं करता है UNHCR, कुछ भी नहीं करता है।
बिहार से एक चौंकाने वाला मामला सामने आया है। बिहार के भोजपुर जिले में स्थित तारामणि भगवान साव उच्च माध्यमिक विद्यालय कोइलवर, जो पूरे इलाके के सैकड़ों बच्चों की शिक्षा का एकमात्र सरकारी केंद्र था, उस स्कूल परिसर को बीच में से तोड़कर एक फोर लेन सड़क निकाल दी गई है। इसके विरोध में भोजपुर जिला के कोइलवर स्थित फोर लेन नेशनल हाईवे पर स्थानीय लोगों द्वारा सड़क पर स्कूल अभियान शुरू कर दिया गया है। ये तो सभी ने खुली आंखों से देखा है कि किस प्रकार से कोरोना महामारी काल ने केंद्र से लेकर सभी राज्यों की सरकारों की भांति बिहार सरकार की भी लचर स्वास्थ्य व्यवस्था को उधेड़ कर रख दिया था। लेकिन अब अनलॉक की स्थिति ने सरकारी शिक्षा व्यवस्था की भी पोल खोल दी है। बिहार सरकार ने विगत दिनों से प्रदेश की सरकारी शिक्षा व्यवस्था की जो स्थिति कर रखी है, उसका भी काला सच अब खुलकर सामने आ रहा है। कोइलवर के लोगों ने अपनी फरियाद माले विधायक मनोज मंजिल तक पहुंचाई, जो पिछले कई वर्षों से अपने विधानसभा क्षेत्र अभी अभियांग में सरकारी स्कूलों के संचालन के प्रति सरकार, विभाग और प्रशासन के रवैये के खिलाफ निरंतर सड़क पर स्कूल अभियान का नागरिक प्रतिवाद संगठन संगठित कर रहे हैं। मनोज मंजिल ने तुरंत संज्ञान लेते हुए स्कूल का दौरा किया और स्थिति की पूरी जानकारी ली। साथ ही उन्होंने स्थानीय स्तर पर कई छात्र व नागरिकों के साथ बैठकें की। इसी क्रम में 7 अगस्त को वो छात्र व अभिभावकों का प्रतिनिधिमंडल लेकर वे भोजपुर डीएम से मुलाकात करने भी पहुंचे थे, जहां उन्होंने तत्काल वैकल्पिक व्यवस्था कर विद्यार्थियों के लिए वर्ग संचालन की मांग की। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय द्वारा आज शुक्रवार 3 सितंबर को जारी आंकड़ों के अनुसार पिछले 24 घंटों में कोरोना के पैंतालीस हज़ार तीन सौ बावन नए मामले दर्ज किए गए हैं और तीन सौ छियासठ मरीजों की मौत हुई है। साथ ही इसी बीच देश भर में कोरोना से पीड़ित चौंतीस हज़ार नौ सौ सात सौ इक्यानवे मरीजों को ठीक किया गया है और एक्टिव मामलों में दस हज़ार एक सौ पचानवे मामलों की बढ़ोतरी हुई है। देश में संक्रमित लोगों की संख्या बढ़कर तीन करोड़ उन्नीस उनतीस लाख तीन हज़ार दो सौ उन्नासी हो गई है, जिनमें से अब तक चार लाख उनतालीस हज़ार आठ सौ पचानवे लोगों की मौत हो चुकी है। देश में कोरोना से पीड़ित सत्तानवे दशमलव चार पाँच फीसदी यानी तीन करोड़ बीस लाख तिरसठ हज़ार छः सौ सोलह मरीजों को ठीक किया जा चुका है और देश में एक्टिव मामलों की संख्या बढ़कर अब एक दशमलव दो दो फीसदी यानी तीन लाख निन्यानवे हज़ार सात सौ अठहत्तर हो गई है। स्वास्थ्य मंत्रालय की ताज़ा जानकारी के अनुसार कोरोना वैक्सीन की अब तक सड़सठ करोड़ नौ लाख उनसठ हज़ार नौ सौ अड़सठ डोज दी जा चुकी हैं, जिनमें से साढ़े चौहत्तर लाख वैक्सीन की डोज पिछले 24 घंटों में दी गई है।
मशहूर अभिनेता Siddharth Shukla का बृहस्पतिवार यानी 2 सितंबर को मुंबई शहर के कूपर अस्पताल में निधन हो गया। वे 40 वर्ष के थे। आज शुक्रवार को उनका अंतिम संस्कार किया गया। सिद्धार्थ की दुखद मौत दिल के दौरा पड़ने से हुई है। शुक्ला के परिवार में उनकी मां और दो बहनें हैं। उन्होंने एक मॉडल के तौर पर अपने करियर की शुरुआत की थी। बाबुल का आंगन ना छूटे सीरियल के साथ छोटे पर्दे पर उन्होंने कदम रखा और बाद में जाने पहचाने से ये अजनबी, लव यू ज़िंदगी जैसे सीरियल्स में भी वे दिखाई दिए। लेकिन बालिका वधू में वो घर घर तक पहुंचने लगे। इनके इसके अलावा वह झलक दिखला जा, फियर फैक्टर, खतरों के खिलाड़ी और बिग बॉस में भी नजर आए थे। 2014 में शुक्ला ने करण जौहर की फिल्म हम्प्टी शर्मा की दुल्हनिया के साथ बॉलीवुड करियर की शुरुआत की थी। आज के Daily Round-up में बस इतना ही। हमारी खबरों को और विस्तार से पढ़ने के लिए आप हमारी वेबसाइट पर जा सकते हैं। हमें फेसबुक, इंस्टाग्राम और ट्विटर पर फॉलो करें और यूट्यूब पर सब्सक्राइब करें। NewsClick देखने के लिए शुक्रिया।